फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं trident ltd की और साथ में हम बात करेंगे मार्केट की करंट सिचुएशन की। बहुत ही ज़बरदस्त आज गिरावट हो चुकी है। सबसे बड़ी तकलीफ वाली बात यह रही कि अंत में जो क्लोजिंग है वो नीचे की तरफ रही है और लगातार मार्केट एक तरफा गिरा बाद में और संभलने का मौका नहीं मिला। तो ऐसे में अब हमें क्या करना चाहिए? क्या सब कुछ बेच के निकल जाना चाहिए या फिर डीप में कुछ अपॉर्चुनिटी तलाशनी चाहिए? तो बहुत सारी बातें जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे, मार्केट के बारे में जानेंगे, कौन से सेक्टर में आज कितनी गिरावट हुई और क्या कुछ नीचे से खरीदारी की सलाह बन रही है, और ऐसे में जब trident ltd भी काफ़ी नीचे आ चुका है, क्या मौके का हमें फ़ायदा उठाना चाहिए या फिर बहुत ज़्यादा और गिरावट होगी। तो सारी संभावनाओं को तलाशेंगे इस वीडियो के माध्यम से। आज एक्चुअल में मार्केट को आपको जाना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इस जिस तरह से आज गिरावट हुई है, क्या कल बाउंस बैक की संभावना बनती है, तो उन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, सबसे पहले trident की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे शुरुआत हुई 50.15 पर। अच्छी बात यह रही कि 51 की हाई बनी, मतलब लोगों की खरीदारी भी हुई है, ये सबसे अच्छी बात है, क्योंकि लगातार बाजार ने गिरावट के साथ में शुरुआत की थी, उसके बावजूद भी यहाँ पे हमें कुछ हाई बनती हुई दिखाई दी। लेकिन फिर यहाँ पे वापस 50.15 पर हमें 5% का लोअर सर्किट लगता हुआ दिखाई दिया। तो ये जो लोअर सर्किट लगा इसके पीछे तो पता ही है आपको, बाजार में तो पूरा त्राहिम त्राहिम मचा होता, कोई ऐसा स्टॉक नहीं जो बचा हो गिरावट से बाहर निकला हो। अब यहाँ पे trident की अगर हम बात करें तो ये प्राइस हमें 21 दिसंबर को भी देखने को मिली थी, जो आज की प्राइस है। तो काफ़ी नीचे स्टॉक नहीं गया, ये आपको ध्यान रखना है। करीब दो महीने पहले की 50.75 की प्राइस थी, 21 दिसंबर की वही प्राइस के आसपास स्टॉक अभी है। और इसने सेवेंटी रुपीज़ के आसपास की हाई बनाई थी 17 जनवरी को। फिर स्टॉक काफ़ी ज़्यादा करेक्शन के मोड में आया, काफ़ी नीचे आ गया। इसकी परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो पिछले एक साल में ये थर्टीन रुपीज़ के आसपास इसकी जो लो थी वहाँ से सेवेंटी तक चला गया है। बहुत ही ज़बरदस्त दौड़ा है और इस वजह से थोड़ी सी थकान स्टॉक को हुई, इसने अपना करेक्शन दिखाया। पर यहाँ से तो यहाँ से दौड़ने का समय इसका शुरू हो चुका है, लेकिन बाजार साथ नहीं दे रहा है और इसीलिए ज़रूरी है कि पहले बाजार को समझे, उसके बाद में निवेश के बारे में सोचे। अगर हम वॉल्यूम को देखें तो पिछले एक महीने पहले इसका 71 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले 72 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ था, कल 61 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ था, आज 64 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ। अगर आज हमारे बाजार की बात करें तो शुरुआत हुई थी 55,418 पर और इसने थोड़ी सी हाई भी बनाई, यानी 56,996 की हमने हाई भी देखी, लेकिन जो लो बना वो था 54,383 का और अंत में क्लोजिंग 2529 पर हुई, यानी बाजार बिल्कुल नीचे की तरफ ही क्लोज दिया है। करीब 2702 पॉइंट की बहुत बड़ी गिरावट हुई है, यानी सेंसेक्स करीब 4.72% गिरा है। तो काफ़ी समय के बाद, कई सालों के बाद अगर देखो तो भयंकर हमें गिरावट आज देखने को मिली और इसके पीछे वजह बनी रसिया ने जो यूक्रेन के ऊपर अपना युद्ध कर दिया है और इसने पूरा मामला बिगाड़ा है। यहाँ पे रुपया भी कमज़ोर हुआ, क्रूड ऑयल की प्राइस बहुत तेज़ी से बढ़ी है, इसकी वजह से चिंता होने लगी कि पेट्रोल की प्राइस भी अब बढ़ सकती है, डीजल और पेट्रोल हमें महंगा मिल सकता है। कम से कम बीस रुपये का इजाफा होने की संभावना बनने लगी है, क्योंकि जो कच्चा तेल है वो हंड्रेड डॉलर डॉलर के ऊपर जा सकता है और सोने के भाव फिफ्टी टू थाउजेंड के ऊपर पहुँच गए। कुछ कुल मिला के मार्केट के लिए बहुत सारी निगेटिव बातें शुरू हो चुकी है। अगर हम बात करें अलग अलग निफ्टी की, तो निफ्टी फिफ्टी में आज 4.78% की बड़ी गिरावट हुई। निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी की बात करें तो 5.61% की गिरावट हुई। निफ्टी 100 4.89% गिरा, निफ्टी 200 5% गिरा, निफ्टी 500 5.04% गिरा, निफ्टी मिड कैप 50 6.16% की भयंकर गिरावट। निफ्टी मिड कैप 100 की बात करें तो 5.74% गिरा, निफ्टी स्मॉल कैप 100 6.25% की बहुत बड़ी गिरावट। इंडिया वीएक्स 30.31 ऊपर आ गया और ये इंडिया वीएक्स जितना बढ़ेगा उतने ही बाजार कमजोर होगा। और निफ्टी मिड कैप 150 की बात करें तो 5.40% की गिरावट, निफ्टी स्मॉल कैप 50 6.55% गिरा, निफ्टी स्मॉल 250 5.88% गिरा और निफ्टी मिड स्मॉल 400 करीब 5.55% गिरा। तो अब आप देख लो, कोई भी ऐसा निफ्टी नहीं बचा जो पाँच प्रतिशत से नीचे गिरा हो, लगभग चार पाँच प्रतिशत और छः छः प्रतिशत, यानी स्मॉल कैप की धुलाई तो बहुत ही ज़्यादा हुई, करीब साढ़े छः प्रतिशत तक गिर गया। अब अलग अलग सेक्टर वाइज देखें तो निफ्टी बैंक बहुत ज़्यादा गिरा, यानी five point seven nine percent गिरा। निफ्टी ऑटो में ज़बरदस्त धुलाई six point two six percent की गिरावट। निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस 5.15% गिरा, निफ्टी एफएमसीजी 3.33% गिरा, निफ्टी आईटी 4.59% की गिरावट, निफ्टी मीडिया 6.95% ज़बरदस्त यानी करीब सात प्रतिशत की गिरावट, निफ्टी मेटल 5.26% की गिरावट, निफ्टी फार्मा 3.67% की गिरावट और निफ्टी पीएसयू बैंक को तो कोई पूछने वाला नहीं है, यानी 8.26% की भयंकर गिरावट। यानी सबसे बड़ा जो यहाँ पे धक्का लगा है वो है पीएसयू बैंक को। निफ्टी प्राइवेट बैंक भी बच नहीं पाए, उनको भी 5.98% की बड़ी गिरावट देखने को मिली। और निफ्टी रियल्टी सेक्टर तो जो पहले से बहुत ज़्यादा कमजोर है, उसको एक बहुत बड़ा झटका लगा, करीब 7.17% की गिरावट देखने को मिली। तो कोई ऐसा सेक्टर नहीं बचा जहाँ पे आज धुलाई नहीं हुई हो। और ज़बरदस्त इस गिरावट के बीच में सबसे बड़ी बात यह है कि एफआई लगातार सेलर बने हुए। सत्रह फरवरी को इन्होंने करीब 48.94 मिलियन डॉलर का माल बेचा, अठारह फरवरी को 94.56 मिलियन डॉलर का माल बेचा, 21 फरवरी को 408.15 मिलियन डॉलर का माल बेचा, 22 फरवरी को करीब 103.96 मिलियन डॉलर का माल उन्होंने सेल किया। तेईस फरवरी को करीब three hundred twenty eight point two eight million dollar का माल बेचा। तो आप देख लो लगातार सेलर बने हुए हैं, उनका कोई सपोर्ट बाजार को नहीं मिल पा रहा है और इसीलिए बाजार में बड़ी गिरावट देखने को मिली। और आज की जो सेलिंग है वो पैनिक सेलिंग है और रिटेल इन्वेस्टर के साथ बड़े फंड हाउस ने आज माल जरूर बेचा होगा। तो आंकड़ा हमारे पास अभी आया नहीं, लेकिन डीआई ने हमेशा बाजार को सपोर्ट दिया है, शांत उन्होंने संभाला बाजार को। हो सकता है कि उनकी तरफ से आज भी कुछ खरीदारी हुई हो डिप में। सत्रह फरवरी को इन्होंने nine hundred one crore rupees का इन्वेस्टमेंट किया था। अठारह फरवरी को one thousand nine hundred twenty nine crore rupees का निवेश किया। इक्कीस फरवरी को two thousand three hundred ninety two crore rupees का इन्वेस्टमेंट किया और बाईस फरवरी को तो उन्होंने करीब four thousand one hundred eight crore rupees का बम्पर निवेश किया बाजार में। तेईस फरवरी को फिर से three thousand twenty four crore rupees का इन्वेस्टमेंट किया। तो बड़े फंड हाउस लगातार खरीदारी कर रहे डिप में और इसीलिए विश्वास है कि थोड़े से गिरावट के बाद बाजार फिर संभल जाएगा। यहाँ पे एक बार निफ्टी के सपोर्ट भी देख लेते हैं। तो फिलहाल Nifty fifty sixteen thousand two hundred forty seven पर है। अगर इसके सपोर्ट देखें तो sixteen thousand eight hundred ninety three का फर्स्ट सपोर्ट था जो ऑलरेडी टूट चुका है। फिर सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड इलेवन का सेकंड सपोर्ट है, तो फिलहाल वो भी टूट चुका है। और अभी स्टॉक जो है, अभी हमें निफ्टी का जो तीसरा सपोर्ट है वो sixteen thousand two hundred twelve का है, तो वो अभी सपोर्ट बचा हुआ है। तो थोड़ी सी यहाँ पे हमें लगता है विश्वास कि फिर से शायद बाउंस बैक आ जाएगा। अगर आ गया यहाँ से तो ठीक है, अगर इससे भी नीचे गिरावट हुई तो फिर भयंकर गिरावट की संभावना बनेगी। अगर माहौल पॉजिटिव बनने लगा है तो निफ्टी को जो रेजिस्टेंस मिलेंगे वो seventeen thousand five hundred seventy four का फर्स्ट है, उसको हिट किया तो फिर seventeen thousand eight hundred seventy three तक जा सकता है और ये भी टच हो गया तो फिर eighteen thousand two hundred fifty five का हमें निफ्टी फिफ्टी का टारगेट देखने को मिल सकता है। और ये टारगेट अगर हमने देखा तो फिर तेज़ी बन सकती है। कुल मिला के सिचुएशन हर पल बदल रही है और ऐसे में आपको थोड़ा सा धैर्य के साथ काम करना चाहिए। अगर हम बात करें trident लिमिटेड की तो ये एक ऐसा स्टॉक है जिसमें आप दाव लगा सकते हैं। कंपनी की फंडामेंटल बहुत मजबूत है, कंपनी का कारोबार बहुत मजबूत है, कंपनी डाइवर्सिफाई बिजनेस करती है, कंपनी का टेक्सटाइल का बिजनेस है, कंपनी का पेपर और केमिकल का भी बिजनेस है और कंपनी यान का काम कर रही है। और ये जो प्रोडक्ट है इंडिया के अलावा इनके यूएस और यूरोप में भी बिकते हैं, वहाँ पर इनका एक्सपोर्ट का कामकाज बहुत अच्छा है। और जो लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है उसके हिसाब से सरकार ने पीएलआई स्कीम का दायरा बढ़ा दिया है और बहुत ज़्यादा बेनिफिट और मिल सकता है इन टेक्सटाइल सेक्टर को। तो आने वाले समय में इन कंपनी का भविष्य उज्जवल हो सकता है, क्योंकि वैसे भी इसने विजन 2025 पेश किया हुआ है। 2025 तक रिवेन्यू बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है कंपनी का और उस वजह से इनके शेयर होल्डर को भी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है। और वैसे भी लगातार कंपनी डिविडेंड बांटती है, तो ऐसे स्टॉक में तो आपको निवेश करके रखना चाहिए। लेकिन बाज़ार की सिचुएशन बहुत ज़्यादा इस समय क्रिटिकल बनी हुई है, तो थोड़ा थोड़ा करके ही निवेश करें, ज़्यादा एक साथ ना करें। लेकिन ऐसे स्टॉक में थोड़ा सा करना चाहिए, लगातार ना करें। फिलहाल तो बाज़ार से बच के ही रहे। कुछ ऐसे क्वालिटी स्टॉक हो जिसमें आप दाव लगाए। एक मैंने ऑलरेडी आज पेनी स्टॉक पे वीडियो बनाया है जिसमें मैंने आपको एक विकास विकास इकोटेक सजेस्ट किया हुआ है, बहुत ही शानदार स्टॉक है। उसमें आप जरूर निवेश करें, क्योंकि कंपनी पूरी तरह से डेट फ्री होने जा रही है। कंपनी का पोर्टफोलियो बहुत मजबूत है, अलग अलग डाइवर्सिफाइड बिजनेस कंपनी कर रही है। इस बार जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट पेश किया बहुत ही बेहतरीन है और सबसे अच्छी बात है कि वो लगातार अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए करीब 250 से 300 नए एम्प्लॉय की भर्ती करने जा रही है। इससे एक बात समझ में आ रही है कि ये आने वाले समय का बड़ा मल्टी बैगर है, तो उसके बारे में आप सोचें। और काफ़ी समय से अपर सर्किट में था, आज लोअर सर्किट लगा है, तो शायद एंट्री करने का मौका मिले। तो ऐसे कुछ स्टॉक चुनिंदा जिसमें आप दाव लगा सकते हैं, वरना बाजार से अभी बच के रहे। बाजार में अभी भी पॉजिटिव माहौल की कोई संभावना दिख नहीं रही है, क्योंकि जब तक रसिया का मामला ऐसे ही बिगड़ेगा तो सारे मामले बिगड़ते रहेंगे। तो थोड़ा सा इस समय बाजार में बच के रहे। अगर हम बात करें इसके रिवेन्यू की कंपनी के trident के, तो बहुत ही अच्छी तरह से लगातार बढ़ रहा है। दिसंबर 2020 में 1303 करोड़ रुपीज़ का इनको रिवेन्यू मिला था। मार्च में बढ़कर वो 1345 करोड़ रुपये तक पहुंच गया। जून आते आते 1482 करोड़ रुपये तक पहुंच गया और सितंबर 2021 में 1692 करोड़ रुपये तक पहुंच गया। दिसंबर 2021 में 1980 करोड़ रुपये तक इनका रिवेन्यू पहुंच गया है। अब आप देख लो कि इस दिसंबर से पिछले दिसंबर के बीच में बहुत बड़ा गैप है, यानी कंपनी लगातार अपने रिवेन्यू में वृद्धि बता रही है और ये एक टारगेट देख के हमें लगता है कि कंपनी बहुत तेज़ी से ग्रो करेगी। तो ऐसे में आप थोड़ा सा निवेश करें, बिल्कुल ज़्यादा न करें, लेकिन ये स्टॉक ऐसा है जो बाज़ार में एक टिका रहने वाला खिलाड़ी है और आने वाले समय में हो सकता है आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न भी मिले। लेकिन मैं इस समय आपको सजेस्ट करता हूँ कि एग्रेसिव खरीदारी बिल्कुल ना करें। बाज़ार में बहुत ही ज़्यादा माहौल निगेटिव बना हुआ है और जैसे कि आपने देखा होगा निफ्टी के सपोर्ट भी टूटे, तो हो सकता है और पैनिक माहौल बने, गिरावट भी हो। तो ऐसे में थोड़ा सा चाहे तो करके करें, जब गिरावट होगी तो फिर से आप निचले लेवल से थोड़ा खरीदारी भी कर सकते हैं, लेकिन मामूली सी क्वांटिटी खरीदे जरूर। trident इस समय खरीदने लायक दिख रहा है, क्योंकि हो सकता है बाजार थोड़ा सा बाउंस बैक दे तो फिर यहाँ पे अपर सर्किट भी लग सकते हैं। फिलहाल ये एएसएम के लिस्ट फोर में शामिल है, इसलिए थोड़ा को इसकी चिंता भी बनी हुई है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को एडवाइस ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.